Hello everyone, welcome to All India Students Community. मैं All India Students Community में आप सभी का स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज है 11 जनवरी और 11 जनवरी से बनने वाले सभी इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स हम इस वीडियो के अंदर कवर करेंगे। तो चलो शुरू करते हैं। पहला सवाल है, हाल ही में विश्व हिंदी दिवस कब मनाया गया? When was World Hindi Day recently celebrated? And the correct answer will be, और इसका जो सही जवाब होगा वो होगा 10 जनवरी। तो हर साल 10 जनवरी को ही हम विश्व हिंदी दिवस मनाते हैं। अब 10 जनवरी को क्यों मनाया जाता है, इसका कारण क्या है? क्योंकि 10 जनवरी 1975, 10 जनवरी 1975 में पहला विश्व हिंदी सम्मेलन हुआ था और ये कहां पर हुआ था? नागपुर के अंदर हुआ था। और इस समय भारत की प्रधानमंत्री जो थी वो इंदिरा गांधी थी। इन्होंने इसके विश्व हिंदी सम्मेलन में पार्टिसिपेट किया था जो 1975 नागपुर में हुआ था। पहली बार इसको सेलिब्रेट किया गया 2006 में। सबसे पहली बार विश्व हिंदी दिवस जो है ये 2006 में मनाया गया। किसके द्वारा? डॉक्टर मनमोहन सिंह, जो हमारे पूर्व प्रधानमंत्री रह चुके हैं, डॉक्टर मनमोहन सिंह द्वारा पहली बार विश्व हिंदी दिवस 2006 में मनाया गया था। अब किस तरीके से मनाया जाता है ये सवाल अगर आपसे पूछा जाए, हमारे देश में जो स्कूल कॉलेजेस वगैरह है उसमें ये क्या करते हैं, छात्रों को एनकरेज करते हैं, उनको एनकरेज किया जाता है कि वो पोएम कंपटीशन में भाग ले, एसे राइटिंग, लेटर राइटिंग, इन सारी चीजों में भाग ले, क्योंकि हिंदी हमारी मातृभाषा भी है, मदर टंग है हमारा हिंदी। तो इसी वजह से जो है और हर साल 10 जनवरी को हम विश्व हिंदी दिवस मनाते हैं। पहली बार एक सेशन हुआ था नागपुर में, विश्व हिंदी सम्मेलन एक तरीके से आप बोल सकते हैं, ये 1975 नागपुर में हुआ। 2006 से इसको हर साल मनाने की शुरुआत की गई। पहली बार 2006 में मनाया गया, उसके बाद हर साल इसे मनाया जा रहा है। अब एक तो क्वेश्चन हुआ विश्व हिंदी दिवस, जो आपको मालूम हो गया कि यह मनाया जाता है 10 जनवरी को। एक क्वेश्चन बनता है राष्ट्रीय हिंदी दिवस। राष्ट्रीय हिंदी दिवस जो है ये हर साल 14 सितंबर को मनाया जाता है। 14 सितंबर को दरअसल संविधान सभा ने 14 सितंबर उन्नीस सौ उनचास को क्या किया, एक फैसला लिया कि हमारे देश में क्या मनाया जाएगा, राष्ट्रीय हिंदी दिवस मनाया जाएगा हिंदी भाषा को बढ़ावा देने के लिए। और 1953 में पहली बार राष्ट्रीय हिंदी दिवस मनाया गया था। तो 14 सितंबर को हर साल मनाया जाता है राष्ट्रीय हिंदी दिवस और 10 जनवरी को मनाया जाता है राष्ट्रीय सॉरी विश्व हिंदी दिवस। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, महिला और बुजुर्गों के लिए मुफ्त बस सेवा किस राज्य में शुरू की गई?
In which state was the free bus services started for the women and the elderly? And the correct answer will be, और इसका जो सही जवाब होगा असम में। तो असम में, असम के जो मुख्यमंत्री हैं, असम के जो मुख्यमंत्री हैं सीएम सर्बानंद सोनोवाल, उनके द्वारा ऐसी गुलाबी 25 बसों का क्या किया गया, एक तरीके से अनावरण किया गया इस मौके पर। और इन 25 बसों में जो महिलाएं हैं और बुजुर्ग हैं वो फ्री ऑफ कॉस्ट यात्रा कर सकते हैं। और अगर मैं आपको बताऊं ये किस योजना के तहत किया गया है, भ्रमण सारथी योजना के तहत। असम की एक योजना है भ्रमण सारथी योजना, उसके तहत जो है जितने भी बुजुर्ग व्यक्ति हैं और जितने भी महिलाएं हैं वो असम में पांच मार्गों पर, असम के अंदर पांच रूट्स पर ये 25 बसें चलाई गई है जहां पर वे फ्री ऑफ कॉस्ट यात्रा कर सकते हैं। गुलाबी रंग की ये बसी होगी, बसें होंगी जिसको हरी झंडी दिखाई गई है। और भ्रमण सारथी योजना कब स्टार्ट हुई थी? ये 2020 में असम के जो वित्त मंत्री है जिनका नाम है डॉक्टर हिमंत बिस्वा, हेमंत नहीं हिमंत, डॉक्टर हिमंत बिस्वा, उनके द्वारा जो है ये भ्रमण सारथी योजना मार्च 2020 में शुरू की गई थी। और अब इसी के तहत क्या किया गया है, ये 25 गुलाबी बसों का एक तरीके से अनावरण किया गया है यहाँ के सीएम सर्बानंद सोनोवाल द्वारा। अब बात असम की हुई है तो असम के बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं। जैसे आपको याद होगा देहिंग पटकाई वाइल्ड लाइफ सेंचुरी, जिसको अपग्रेड किया जा रहा है नेशनल पार्क के अंदर। गवर्नर यहाँ के जगदीश मुखी है। और यहाँ के अगर मुख्य न्यायाधीश की बात करें, अभी कल मैंने आप लोगों को पढ़ाया था असम यानी कि गुवाहाटी हाई कोर्ट, कहां पर कौन बन गए हैं, सुधांशु धूलिया, यहाँ के नए मुख्य न्यायाधीश बने हैं सुधांशु धूलिया। अंबुबाची मेला ये असम के अंदर ही लगता है कामाख्या मंदिर में, जिसको इस बार रद्द कर दिया गया था। बिहू महोत्सव ये असम में मनाया जाता है। धन्वंतरी योजना की शुरुआत हुई थी। अब ये धन्वंतरी योजना क्या है आपको पता होगा। धन्वंतरी योजना के तहत जो गरीब परिवार से लोग थे उनको 10 ग्राम सोना, मतलब कुछ इस तरीके से था, 10 ग्राम, हाँ 10 ग्राम तोला दिएगी सरकार। और लोकसभा की अगर हम यहां से बात करें टोटल सीटें 14 है, राज्यसभा की टोटल सीटें यहां से 7 है और विधानसभा की टोटल सीटें असम से 126 है। पोबा रिजर्व फॉरेस्ट, इसको अपग्रेड किया जा रहा है वाइल्ड लाइफ सेंचुरी में। काजीरंगा नेशनल पार्क आपको मिलेगा असम के अंदर, काजीरंगा नेशनल पार्क। और ये किस लिए फेमस है? ये वन हॉर्न्ड राइनो के लिए फेमस है। और भारत का पहला गोल्डन टाइगर आप लोगों को इसी नेशनल पार्क में देखने को मिला, भारत का पहला गोल्डन टाइगर। नमेरी, डिब्रू सिकोवा, ये सारी चीजें यहीं पर मिलेगी। भारत का सबसे लंबा जो पुल है भूपेन हजारिका, जिसका लंबाई है 9.1 किलोमीटर, वो भी असम के अंदर ही है। किस नदी पर भूपेन हजारिका है? लोहित नदी पर। प्रज्ञान भारती योजना की शुरुआत यहीं पर हुई थी। और भारत का सबसे लंबा रोपवे ब्रिज भारत का सबसे लंबा रोपवे ब्रिज ये किस नदी पर बनाया गया? ये रोपवे ब्रिज बनाया गया है किस नदी पर? ब्रह्मपुत्र नदी पर, और इसकी लंबाई थी 1.8 किलोमीटर। असम में बच्चों का पहला अखबार लॉन्च किया गया था जिसका नाम था the young minds, the young minds, ठीक है। परीक्षा आवेदन श्रेणी में ट्रांसजेंडर श्रेणी को शामिल करने वाला राज्य बना था असम। जो ट्रांसजेंडर है वो भी फॉर्म फिल कर सकते हैं यहाँ पर। असम की पहली और एक एकमात्र जो मुख्यमंत्री रही है, पहली और एकमात्र मुख्यमंत्री अब तक जो है महिला मुख्यमंत्री जो रही हैं, उनका निधन हो गया था, जिनका नाम था सैयदा अनवरा तैमूर, ठीक है। और असम की तेजपुर लीची को क्या मिला था? जीआई टैग मिला था। तो ये सारी जानकारी थी असम से। अगर मैं असम की बात करूं, असम जो है हमारा पूर्वोत्तर राज्यों में से एक है जो सभी पूर्वोत्तर राज्यों को टच करता है, और ये टोटल सात राज्यों को टच करता है, जिसमें तो छह पूर्वोत्तर राज्य हैं जो बाकी के बच गए, और सातवां जो राज्य है वो है वेस्ट बंगाल। इसकी सीमाएं भूटान के साथ भी लगती है और असम की सीमा बांग्लादेश के साथ भी लगती है। चलो बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अब दोस्तों मैं आप लोगों से एक सवाल पूछना चाहता हूं। अभी हाल ही में कुछ दिनों पहले असम के एक पूर्व गवर्नर का निधन हुआ था, ठीक है, और अरुणाचल प्रदेश के भी एक पूर्व गवर्नर का निधन हुआ था। अब आपको बताना है कौन सा कहां से है। अगर मैं आपके बात बात करता हूं राम प्रधान, राम प्रधान जो थे ये किस राज्य के गवर्नर रहे हैं और आरडी प्रधान जो है ये किस राज्य के गवर्नर रहे हैं, आप मुझे कमेंट करके बताएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कोरोना वायरस के खिलाफ विश्व का सबसे बड़ा टीकाकरण अभियान कब से शुरू होगा? When will the world's largest vaccination campaign against the coronavirus begin? And the correct answer will be, और इसका जो सही जवाब होगा वो होगा 16 जनवरी से। तो भारत सरकार का या फिर आप बोल सकते हैं पूरे विश्व में सबसे बड़ा टीकाकरण अभियान जो शुरू होने वाला है वो 16 जनवरी से स्टार्ट हो जाएगा। सबसे पहले जो स्वास्थ्य फील्ड के फ्रंट वर्कर्स हैं उनको यह टीका लगाया जाएगा, जिनकी संख्या लगभग तीन करोड़ है, जिसमें डॉक्टर्स वगैरह है, मतलब हॉस्पिटल्स वगैरह में काम करने वाले सारे कर्मचारी इसमें आ जाएंगे। उसके बाद दूसरे चरण में 50 वर्ष से ऊपर लोगों को यह टीका लगाया जाएगा। इसकी शुरुआत होने वाली है 16 जनवरी से। क्लियर है? नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, हु लॉन्च ADEL platform. सबसे पहले सवाल बना अब ये ADEL है क्या, उसके बाद हम बताएंगे तो ADEL को किसने लॉन्च किया है। ADEL यानी कि anti doping, anti doping e learning platform, e learning platform, इसको लॉन्च किया गया है किसके द्वारा? वाडा के द्वारा। ये पहली बार लॉन्च नहीं हुआ है, इसको अपडेट किया गया। वाडा इसको पहले ही लॉन्च किया गया कर दिया था 2018 में, लेकिन इस बार इसका अपडेटेड वर्जन लॉन्च किया गया है, जिसमें आ, आ, मतलब जो स्पोर्ट्स पर्सन है उनको जानने को मिलेगा किन दवाइयों का सेवन करना है, किन से बचना है, ताकि आप समझते हो, क्योंकि जब एक खिलाड़ी होता है उसको कुछ प्रतिबंधित दवाइयों का सेवन नहीं करना होता, अदरवाइज उसको बैन कर दिया जाता है। ठीक है, तो करेक्ट आंसर होगा वाडा के द्वारा इसको लॉन्च किया गया। वाडा क्या है? वर्ल्ड एंटी डोपिंग एजेंसी। क्या है?
वर्ल्ड एंटी डोपिंग एजेंसी, इसका हेडक्वार्टर मॉन्ट्रियल कनाडा में है। मॉन्ट्रियल कनाडा में इसका हेडक्वार्टर है। वहीं पर अगर हम बात करें फाउंडर की, इसके जो संस्थापक है उसका नाम है डिक पाउंड। डिक पाउंड 10 नवंबर 1999 को इसका स्थापना हुआ था और अभी इसके जो डायरेक्टर जनरल है एट प्रेजेंट उनका नाम है Olivier Niggli. Olivier Niggli, N I double G L I, Olivier Niggli जो है अभी इस समय वाडा के डायरेक्टर जनरल है। दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आ रहा हो तो प्लीज लाइक जरूर करें। अगर अभी तक आप लोगों ने इस वीडियो पर लाइक का बटन नहीं दबाया है तो यहां पर देखिए एक नीचे लाइक का बटन होगा, जल्दी से उसको दबा दीजिए, मतलब काला कर देना, आपको नजर उतार देनी है। दूसरा, डेली हमारा जो वीडियो का क्लास होगा वो सुबह साढ़े छह बजे आप लोगों को ये वीडियो मिला करेगा। आज लेट इसलिए करा रहा हूं क्योंकि कल मैंने साढ़े छह बजे डाल दिया था, बहुत सारे स्टूडेंट्स के पास ये नहीं पहुंचा था, तो मैंने सोचा कल मैं आके खुद बता दूंगा लाइव और वीडियो में, तब आपको पता लग जाए। हर दिन आप लोगों को जो वीडियो है सुबह साढ़े छह बजे मिलेगा, डेली मिलेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 23 जनवरी को सुभाष चंद्र बोस जी की कौन सी जयंती मनाई जाएगी? Which birth anniversary of Subhash Chandra Bose ji will be celebrated on 23rd of Jan? And the correct answer will be 125 B, 125th। तो अभी जो है 23 जनवरी को 2021 में सुभाष चंद्र बोस जी की 125वीं जयंती मनाई जाएगी और इसी अवसर पर मोदी जी की अध्यक्षता में एक उच्च स्तरीय समिति का जो है गठन भी किया जाएगा। हाई लेवल कमेटी, एक हाई लेवल कमेटी का जो है क्या किया जाएगा, गठन किया जाएगा, जिसकी अध्यक्षता करेंगे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी। अब ये किस लिए होगी? ये हाई लेवल कमेटी जो है एक तरीके से आ, सरकार के कुछ मेंबर्स और सुभाष चंद्र बोस जी की जो फैमिली है वहां से कुछ मेंबर्स होंगे, इस समिति के अध्यक्ष होंगे, मतलब मेंबर्स होंगे, और साथ ही साथ अध्यक्ष तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी होंगे, और साथ ही साथ जो आजाद हिंद फौज है उसके भी कुछ मेंबर्स इसका हिस्सा होंगे, ताकि आजाद हिंद फौज जहां जहां वर्क कर रही है उसको और बेटर किया जा सके, और मतलब आप समझ गए होंगे, तो इसलिए होगी ये उच्च स्तरीय समिति। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आप इमेज के अंदर देख सकते हैं, ये है सुभाष चंद्र बोस और इन्हीं को नेताजी बोलते हैं। और अगर आपसे पूछा जाए नेताजी का खिताब इनको किसने दिया था, कमेंट करके बताइए। जो नेताजी टाइटल मिला था सुभाष चंद्र बोस को किसने दिया था? जब मैंने आपको हिस्ट्री पढ़ाया था बहुत अच्छे तरीके से आजाद हिंद फौज के बारे में भी डिस्कस किया था। आजाद हिंद फौज की स्थापना कब हुई थी और कहां हुई थी, ये भी आप मुझे कमेंट करके बताएंगे। ये आज का सवाल है आप लोगों के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कॉप 26 के अध्यक्ष कौन बन गए हैं? Who has become the president of COP 26? And the correct answer will be Alok Sharma.
तो भारतीय मूल के आलोक शर्मा को अभी कॉप 26 का अध्यक्ष बना दिया गया है। और अगर बात करें, अभी आपको याद होगा नवंबर में ग्लासगो स्कॉटलैंड के अंदर क्लाइमेट समिट होगा और उसमें इसकी अध्यक्षता कौन करेंगे? आलोक शर्मा करेंगे। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। चेन्नई बंदरगाह पर नए तटीय अनुसंधान वाहन सागर अन्वेषिका का किस, को किसने राष्ट्र को समर्पित किया? Who decided uh, dedicated the new coastal research vehicle Sagar Anveshika at Chennai port to the nation? And the correct answer will be Doctor Harshvardhan. तो हमारे साइंस एंड टेक्नोलॉजी मिनिस्टर या फिर आप बोल सकते हैं अर्थ साइंस मिनिस्टर जो है डॉक्टर हर्षवर्धन ने आ, सागर अन्वेषिका का जो है एक तरीके से सागर अन्वेषिका को चेन्नई पोर्ट पर देश को समर्पित कर दिया है। और अभी तक क्यों किया है, सबसे पहले सवाल बनता है क्यों? For strengthening scientific research inside ocean, समुद्र के अंदर भारत की जो साइंटिफिक रिसर्च है उसको और मजबूत करने के लिए। इससे पहले भी ऐसे कई आप बोल सकते हैं रिसर्च व्हीकल को लॉन्च किया जा सका है, जैसे आप लोगों का सागर निधि है, सागर आप लोगों का सागर निधि हुआ, सागर कन्या हो गया, सागर संपदा है, सागर तारा है। ये कुछ जो है रिसर्च व्हीकल है जिनको पहले भारत लॉन्च कर चुका है और उसी श्रेणी में इस बार लॉन्च किया गया सागर अन्वेषिका को। ठीक है, चलो बढ़ते हैं कहां पर, चेन्नई पोर्ट पर। अच्छा, चेन्नई कहां पर पड़ता है, किस राज्य में है चेन्नई पोर्ट, कमेंट करके बताइएगा। ठीक है, और और जहां पर है वहां के नए मुख्य न्यायाधीश कौन बने हैं ये भी आप मुझे कमेंट करके बताएंगे। दूसरी और इंपॉर्टेंट चीज, यहाँ की एक एम्बुलेंस ड्राइवर भी है, यहाँ की एक एम्बुलेंस ड्राइवर है जो भारत की पहली महिला एम्बुलेंस ड्राइवर बनी थी, उनका नाम भी आप मुझे कमेंट करके बताएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, देश का पहला स्की पार्क कहां पर बनेगा? Where will the country's first ski park be built? And the correct answer will be, और इसका जो सही जवाब होगा वो होगा हिमाचल प्रदेश। आप समझ गए होंगे इसकी किस तरीके से, स्की डाइविंग वगैरह, बर्फ पे मजे। ठीक है, तो ये बनने वाला है हिमाचल प्रदेश में। हिमाचल प्रदेश में भी कहां पर, हिमाचल प्रदेश के शिमला में एक जगह है कुकरी, वहां पर बनेगा भारत का पहला स्की पार्क। ठीक है, इससे टूरिस्ट वगैरह को बढ़ावा मिलेगा। ओडिशा की बात करें तो भारत का पहला फायर पार्क खोला गया ओडिशा के अंदर। उत्तराखंड की बात करते हैं, भारत का पहला पोलिनेटर पार्क खोला गया उत्तराखंड में। गुजरात गुजरात की बात करें, ट्रेजर गन टेजर गन से लैस करने वाला पहला राज्य गुजरात था। और एक तरीके से अभी लिथियम रिफाइनरी खोली गई है कहां पर, गुजरात में। यहाँ के अगर मुख्य न्यायाधीश की बात करूं मैं हिमाचल प्रदेश की, वो लिंगप्पा नारायण स्वामी है। और प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना आपको याद होगी, उसके तहत पूरे देश में टॉप पर कौन सा जिला रहा था, वो हिमाचल प्रदेश का मंडी था। हींग की खेती करने वाला पहला राज्य हिमाचल प्रदेश बना। और यहाँ की कुछ अगर मैं बात करता हूँ नेशनल पार्क की, ग्रेट हिमालय नेशनल पार्क हुआ, पिन वैली नेशनल पार्क हो गया, खीर गंगा नेशनल पार्क, ये आपको कहाँ मिलेंगे, हिमाचल प्रदेश में।
2020 का ई पंचायत पुरस्कार हिमाचल प्रदेश ने जीता था। अटल सुरंग जिसकी लंबाई कितनी है 9.02, ये कहां पर है? हिमाचल प्रदेश में है। 100% घरों में एलपीजी कनेक्शन देने वाला राज्य हिमाचल प्रदेश बना था। यहाँ की सबसे ऊंची चोटी का नाम रियो पुरगिल है, रियो पुरगिल, जिसका ऊंचाई जो है वो 6816 मीटर के आसपास है। रोहतांग टनल आपको यहां पर मिलेगा जिसका नाम ही अटल टनल है, जिसको अटल सुरंग बोलते हैं, जिसकी लंबाई 9.02 किलोमीटर है। और आपको याद होगा हिमाचल प्रदेश के ही मनाली में देश का पहला स्काई साइकिलिंग पार्क भी खोला गया था। स्काई साइकिलिंग पार्क ये कहां पर खोला गया था? हिमाचल प्रदेश में ही। वरिष्ठ नागरिकों के लिए पंचवटी योजना की शुरुआत यहीं हुई थी और नई राष्ट्र शिक्षा नीति को लागू करने वाला पहला राज्य भी कौन सा बना था? हिमाचल प्रदेश ही बना था। अगर आपसे पूछ ले हिमाचल प्रदेश की जो सीमाएं हैं वो कितने राज्यों को टच करती है, तो करेक्ट आंसर होगा ये तीन राज्यों को टच कर, तीन क्या चार है, पंजाब, हरियाणा, छोटा सा हिस्सा उत्तर प्रदेश और उत्तराखंड, चार राज्य और दो यूनियन टेरिटरी, जिसमें आपका जम्मू कश्मीर और लद्दाख का थोड़ा सा हिस्सा इसको टच कर रहा है। ठीक है, क्लियर है? ये सारी जानकारी थी हिमाचल प्रदेश से। अच्छा, आप मुझे कमेंट करके बताएंगे हिमाचल प्रदेश के सीएम और गवर्नर का नाम, देखते हैं कितने लोग इसका सही जवाब दे पाते हैं। और हिमाचल प्रदेश की दो कैपिटल है, उन दोनों कैपिटल का नाम भी आप मुझे कमेंट करके बताएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है and the last question of the day. दोस्तों अगर अभी तक आप लोगों ने वीडियो को लाइक नहीं किया, वीडियो को लाइक करें। हर रोज आप लोगों को वीडियो सुबह किस समय मिलेगा? साढ़े आठ बजे, सॉरी साढ़े छह बजे। और हाँ, आज मैं अपने दूसरे चैनल पर, जिसको आप A I S C current affairs के नाम से सर्च कर लेना, जल्दी मिल जाएगा। वैसे चैनल का नाम अब जो है वो हो चुका है आकाश व्लॉग्स हो चुका है, लेकिन अगर आप इस नाम से सर्च करते हैं तो मैं आपको मिल जाऊंगा, वहां पर लाइव रहूंगा दो तीन घंटे। रीजन आप लोगों को पता होगा दिल्ली पुलिस एग्जाम स्कैम को लेकर अभी थोड़ी देर में मैं लाइव आने वाला हूं। तो सभी के, आप सभी के ट्वीट, आप कितना ट्वीट करते हैं, आपका कितना सपोर्ट है, सारी चीजों पर हम बात करते रहेंगे। लाइव मिलते हैं, मिल जाना। किस राज्य ने अरुंधति और मैत्री योजना की शुरुआत की? Which state introduced the Arundhati and Maitri scheme and the correct answer will be, और इसका जो सही जवाब होगा कर्नाटका। तो दरअसल कर्नाटक के द्वारा ब्राह्मण समाज के उत्थान के लिए जो ब्राह्मण दुल्हन होगी उनके लिए जो है अभी अरुंधति और साथ ही साथ क्या किया गया था, अरुंधति और मैत्री स्कीम को लॉन्च किया था। अरुंधति और मैत्री स्कीम को, अरुंधति योजना के तहत ब्राह्मण दुल्हन को पच्चीस हजार रुपए तक दिए जाएंगे और मैत्री के तहत अगर कोई ब्राह्मण महिला किसी पुजारी से शादी करते हैं तो उसे तीन लाख रुपए तक की मदद की जाएगी। तो ये थी आप लोगों की अरुंधति और मैत्री योजना। आई थिंक मैंने कुछ धनवंतरी को लेके कुछ गलत बोल दिया, शायद वो अरुंधति योजना था, उसको ठीक कर लेना। अरुंधति ही योजना थी, कुछ ऐसी अरुंधति योजना थी जिसके तहत असम के अंदर दस ग्राम सोना दिया जाएगा, दस ग्राम सोना गरीब दुल्हन को। ठीक है, ये अरुंधति थी, शायद मैंने धनवंतरी बोल दिया वहां पे, धनवंतरी अलग था। तो करेक्ट आंसर क्या होगा?
Karnataka will be the correct answer. अच्छा, कर्नाटक की सबसे ऊंची चोटी का हाईएस्ट पीक क्या है, कमेंट करके बताएं। कर्नाटक के सीएम, गवर्नर, आप मुझे कमेंट करके बताएंगे। अगर मैं कर्नाटक की बात कर रहा हूं तो यहाँ के कुछ नेशनल पार्क भी आप मुझे बताने वाले हैं आज, ठीक है। तो दोस्तों आज की इस वीडियो के अंदर इतना ही। वीडियो लाइक पसंद आई हो तो लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें और कमेंट करके जरूर बताएं आप लोगों को ये वीडियो लगा कैसा। हर रोज सुबह साढ़े छह बजे आप लोगों के लिए कल से बेहतर आज। थैंक यू दोस्तों, जय हिंद, जय भारत।